हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में जो फर्स्ट ओडीआई खेला जाएगा इसके बारे में। ये वुमेन्स की टीम है, आप लोगों के लिए नया होगा, आपको पता नहीं होगा कौन सा खिलाड़ी कैसा है। यहाँ पे आपको हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल्ड एनालिसिस बताया जाएगा, कौन खिलाड़ी कैसा है, कैसा स्टैट्स रखता है, कैसा खेलता है। ये सारी चीज़ें जब आपको पता चल जाएंगी तो ऑब्वियस सी बात है आप अपनी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम ईजिली बना पाएंगे। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी जो आपको टीम बनाने में काफ़ी मदद करेगा। बस पूरा वीडियो देखना है विदाउट स्किप किया। और इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आता है आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो सारी चीज़ें हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करके बताते हैं बिल्कुल फ्री में। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना भी बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में जाओ, लिंक मिल जाएगा, जुड़ जाओ, ठीक है। ये जो मैच है वो खेला जाएगा कोलंबो के ग्राउंड पे आ, सुबह साढ़े दस या साढ़े नौ बजे। थोड़ा टाइम का इसका ऊपर नीचे हुआ है, आ, वैसे भी अभी तो दस बजे का दिखा रहा है, बट पहले साढ़े नौ का दिखा रहा था। तो जैसा भी होगा वैसा मैनेज करेंगे। नौ बजे से आप ऑनलाइन हो जाना, ठीक है। आ, पिच रिपोर्ट की बात करें तो जो कोलंबो का ग्राउंड है, वुमेन्स की मैच की बात करें तो एक सौ चौरासी का छः मैचेज में फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है ओडीआईज में, ठीक है। आ, तीन बार 200 से दो सौ उनचास के बीच में गया है और मतलब दो बार 200 से बिलो स्कोर गया है। अगर हम बात करें वुमेन्स इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मुकाबलों की ना, क्योंकि ये छः मुकाबले खेलेगा तो इंटरनेशनली टी ट्वेंटी में यहाँ पर 135 का एवरेज स्कोर है, ठीक है। रिसेंटली यहाँ पे एक मुकाबला खेला गया था अप्रैल 2019 में, जिसमें बहुत लो स्कोरिंग गेम हुआ था। स्पिन ने 9, पेसर्स ने 6 विकेट निकाले थे, ठीक है। बट ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ना पिच रिपोर्ट की, तो देखो ऐसे गेम्स में जब दो ऐसी टीम्स खेलती है वुमेन्स में तो पिच रिपोर्ट उतना मायने नहीं रखता। अब यहाँ पे क्या है ना, देखो इसके कुछ रीजन्स है। एक तो वुमेन्स के मैच में कुछ ही ऐसे परफॉर्मिंग प्लेयर्स रहते हैं जो रिपीटेडली परफॉर्म करते हैं, चाहे वो बल्लेबाज हो, ऑलराउंडर हो या गेंदबाज हो, ठीक है। अब जो बॉलर्स होते हैं ना, मोस्ट ऑफ the teams में चाहे स्पिनर हो या पेसर, अगर वो विकेट टेकिंग है तो मोस्ट ऑफ the match में उनके लिए पिच मायने नहीं रखेगा, वो विकेट लेके ही जाएंगे, ठीक है। और ये कुछ रीजंस है जिसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसे प्लेयर्स पे ध्यान दो, आपकी टीम अच्छी बन जाएगी। बट इसका मतलब ये नहीं है कि पिच को पूरा इग्नोर कर देना है। आप देखना चाहते हो ओवरव्यू देखते हुए चलना, और इससे अलावा अगर कुछ पिच से रिलेटेड न्यूज़ आता है वो मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम से और जुड़ जाना, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब दोस्त हम बात करें ओवरऑल दो मुकाबले खेले गए हैं दोनों टीमों के बीच में, एक बार श्रीलंका ने और एक बार बांग्लादेश ने जीता हुआ है। अब यहाँ पे दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो, कौन लेफ्ट हैंडर है कौन राइट हैंडर है, यहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया है, ठीक है। अब श्रीलंका टीम की प्लेइंग इलेवन की बात करें, जो इनका इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना, देखो कुछ ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अटापटू इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा है। रिसेंटली राजपक्षे ने इंटरनेशनली टी ट्वेंटी में ये परफॉर्मेंस किया। माधवी का परफॉर्मेंस डिसेंट है, नीलाक्षी डिसिल्वा का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, रणा सिंह का परफॉर्मेंस भी अच्छा है, दिलहारी का परफॉर्मेंस भी डिसेंट है, एमा कंचना का फॉर्म बल्लेबाजी से ठीक है, गेंदबाजी से एक मैच में विकेट लिया, बाकी दो मैच में विकेट लेस। राणा वीरा ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, कला सूर्या थोड़ा डाउन गई है परफॉर्मेंस। सुगंधिका कुमारी ने टी ट्वेंटीज में पांच मैच में सिर्फ दो विकेट लिया हुआ है, बाकी मैचेस में विकेट लेस गई है, ठीक है। ये इनके रिसेंट फॉर्म थे। जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है सुगंधिका कुमारी, आई रानावीरा, के दिलहारी, ओसेदा राना सिंघे, नीलाक्षी डिसिल्वा, हर्षिता माधवी एंड चमारी अट्टापट्टू। ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जो most of the time perform करके देते हैं। अब यहाँ पे सुगंधिका कुमारी का परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, ये आपको दिख रहा होगा। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालते हैं वो कौन कौन है अगर हम बात करें तो देखो, एक तो राणा सिंह और राणा वीरा और सुगंधिका कुमारी, मोस्टली ये तीनों आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे मोस्टली। इसके अलावा उसके बाद चांसेस है के दिलहारी के एंड उसके बाद एक कंचना, एक कालासूरिया एंड उसके बाद चमारी अट्टापट्टू। ये लोग मिल के जो है बीस से पच्चीस ओवर डालते हैं, ये जिसके नाम मैंने बाद में लिए। इनको अगर नीड पड़ेगी ना तो Nilakshi de Silva can also ball, ठीक है। अब जो इनके पावर प्ले के और डेथ के बॉलर है वो कंफर्म नहीं रहते। पावर प्ले में फिर भी राणा सिंह, राणा वीरा, कला सूर्या दिख सकती हैं, बट डेथ में ना कोई कंफर्म नहीं रहता। कभी राणा सिंह है, कभी राणा वीरा, तो कभी चमारी अट्टापट्टू खुद आ जाती हैं, कभी ये कंचना को भी डेथ में दे देते हैं। तो श्योरिटी नहीं है वुमेन्स के मैच में कौन डेथ में आता है, बस आपको अच्छा बॉलर्स कवर करना है और जो अच्छी इकोनॉमी रखेगा वो डेथ में आ सकती हैं, ठीक है। इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे इनका तीन का, इनका तेरह का एवरेज है। यहाँ पे जैसे नीलाक्षी डिसिल्वा तेईस का एवरेज है और हर्षिता समरा विकर्मा इनका तेईस का एवरेज है। इन लोगों का थोड़ा रिकॉर्ड बेटर इसलिए मैंने इनको रखा हुआ है येलो कलर से, ताकि आपको समझ आए कि हाँ ये प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है। यहाँ से दिलहारी जो कि छब्बीस का एवरेज रखती है, छः विकेट है। अटापट्टू बत्तीस का एवरेज है, सत्ताईस विकेट है। ओसेदा राणा सिंह तेरह का एवरेज है, पच्चीस विकेट है। एमा कंचना तेरह का एवरेज है, पच्चीस विकेट इनका भी है। तो ये चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हो, ठीक है। अब राणा वीरा का रिकॉर्ड बॉलिंग से अच्छा है, जिसका सिक्सटी सिक्स मैच में तिहत्तर विकेट है। बाकी कुछ प्लेयर्स का आप रिकॉर्ड यहाँ पे देखते हुए चल सकते हो, सबका थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। और विजन इलेवन पर साइन अप नहीं किया है तो कर लो फटाफट, क्योंकि देखो आज भी एक लाख का गिव आपको दिखेगा दोनों आईपीएल के मैच में, तो फटाफट ज्वाइन कर लो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, विजन इलेवन पर साइन अप करो, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। गिव अवे का फायदा उठाओ, डेली फ्री में आपको पैसे जीतने का मौका मिल रहा है, तो आप दूर मत भागो, एक बार ट्राई करने में कोई दिक्कत नहीं है। आप एंट्री फीस भी कंपेरिजन करके देख लो, लेस एंट्री फीस से आप चाहें तो ट्राई कर सकते हो, एक बार ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। फ्री में खेलने का मौका तो वैसे भी मिल रहा है। अब बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन की बात करें, इन्होंने अपनी प्लेइंग इलेवन काफ़ी वीक अनाउंस किया है, प्लेइंग इलेवन बोल रहा हूँ, स्क्वाड काफ़ी वीक अनाउंस किया है। इनके most of the important players तो है ही नहीं टीम में, फिर भी आप इनके प्लेयर्स देखो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, निगारा सुल्तान, नाहिदा अख्तर, जहानारा आलम और इस मेगला, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। शमीमा सुल्ताना का परफॉर्मेंस थोड़ा बीच में अच्छा आया था। इसके बाद लता मंडल और सोरना अख्तर, ये टी ट्वेंटीज़ के परफॉर्मेंस है इनके, और उसके बाद रितिमोनी, ये तीन ऑलराउंडर इनके पास जो कि बैटिंग बॉलिंग से परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ठीक है। रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो ये आपके नाम के, इनके नाम के आगे मैंने लिख दिया है। अब जो इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालनी चाहिए वो कौन है, देखो एक तो एस मेगला, नाहिदा अख्तर, ये दोनों को अच्छे खासे ओवर डालने चाहिए। अब इसके अलावा चांसेस रहते हैं, देखो एक तो यहाँ से जहानारा आलम और एफ तृष्णा कि ये दोनों अच्छे खासे ओवर डाले, बट ये ओवर इनके भी डिवाइड हो सकते हैं। अब वो ओवर डिवाइड होके जाएंगे किसमें, रितु मोनी, सोना अख्तर और लता मंडल, ये लोग डिवाइड करेंगे, जो ये शेयर करेंगे वो ये लोग डालेंगे मिलके आपस में, ठीक है। नाहिदा अख्तर और एस मेघला के थोड़े ज़्यादा चांसेस है कि अच्छे खासे ओवर डालें। अब इनकी टीम से भी डेथ ओवर्स कंफर्म नहीं है, जो अच्छा इकोनॉमी रेट रखेगा वो डेथ में आ सकता है, तो वो भी बताना बहुत मुश्किल है, खास करके वुमेन्स के मैच में। प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, निगारा सुल्तान 24 का एवरेज रखती हैं, आ, उसके बाद यहाँ से फरगाना हक 24 का एवरेज रखती है, थोड़ी अच्छी है। उसके बाद लता मंडल 17 का एवरेज है, 14 विकेट है। आप हर एक प्लेयर का इस तरीके से स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो, आपको मैंने दिखा दिया। यहाँ पे रितु मोनी 18 का एवरेज है, 13 विकेट है, आप देखते हुए चलना। सोना अख्तर का 15 एवरेज है, 15 का एवरेज है और 4 इनिंग में 2 विकेट है। टी ट्वेंटी का स्टैट्स है ये, क्योंकि ओडीआई ये ज़्यादा मैच खे, ओडीआई खेली नहीं है। जहानारा आलम, नाहिदा अख्तर और एस मेघला का रिकॉर्ड अच्छा है, एस मेघला और जहानारा अख्तर का थोड़ा ज़्यादा बेहतर रिकॉर्ड है। अगर हम बात करें हेड टू हेड के स्टैट्स की, तो अटापट्टू एक मैच खेली है, चौरासी रन बनाए, निगारा सुल्तान ने 24 रन बनाए एक मैच खेली है, और राना वीरा ने एक मैच में एक विकेट लिया, बाकी बॉलिंग से रिकॉर्ड है नहीं। तो ये कुछ हेड टू हेड थे जो ज़्यादा थे नहीं, क्योंकि दो ही मैच हुआ है। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। निगारा सुल्तान मेरे अकॉर्डिंग यहाँ के लिए अच्छी पिक रहेंगी। हाँ, कीपिंग की बात करें तो शमीमा सुल्तान कर सकती है इनकी टीम से कीपिंग, इनके चांसेस थोड़े कम रहते हैं, बट एज बेटर अगर हम कंपैरिजन करें ना तो बैट्सवुमेन निगारा सुल्तान थोड़ी क्वालिटी वाइज है, ठीक है, क्वालिटी अच्छी प्लेयर है, क्वालिटी वाइज अच्छी प्लेयर है, इसलिए इनको लिया है। शमीमा सुल्तान अटैकिंग अंदाज में खेलती हैं, विकेट जल्दी जा सकता है, प्लस विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, तो आप इनको कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा। अब देखो आ, मैं ना आपको दोनों टीम दिखा दूंगा, जिसमें ना हम एक बैट्समैन के साथ भी जा सकते हैं और एक ऐसा फॉर्मेट होता है जिसमें हमें तीन बैट्समैन लेना कंपलसरी है, तो दोनों टीम दिखा दूंगा, एनालिसिस भी वैसे ही रहेगा। आ, तो उसमें अभी जैसे आप जिसमें एक बैट्समैन लेके जा सकते हो उसमें शमीमा सुल्तान को ले लेना अगर आपको लेना है तो। बाकी नीचे ये तीन उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। बैटिंग से नीलाक्षी डिसिल्वा एक अच्छी पिक रहेंगी, क्योंकि अच्छा स्कोरिंग करने के लिए जानी जाती है, मोस्टली थर्टीज़ में स्कोरिंग करके जाती है, ज़रूरत पड़ी तो बॉलिंग भी कर जाती है, इसलिए थोड़ी सेफर साइड। समरा विक्रमा भी डिसेंट प्लेयर है, उतनी ख़राब नहीं तो उतनी अच्छी भी नहीं, ट्वेंटी थर्टीज़ में स्कोरिंग करके जा सकती हैं, तो जहाँ पे आपको तीन बल्लेबाज लेना कंपलसरी है ना, वहाँ पे आप इनको प्रेफर कर सकते हो। फरगाना हक ये अच्छी हिटर है, बांग्लादेश में पहले इनको एज अ फिनिशर खिलाया जाता था, फिर बीच में इनसे ओपन करवाया गया, फिर बीच में इनसे मिडल ऑर्डर में खिलाया गया, मतलब पूरी तरीके से इनको हर एक तरीके से खिलाया गया। बट जब ये एज अ फिनिशर खेलती थी तब थोड़ा ज़्यादा बेटर थी, जब इनको टॉप ऑर्डर में घुसाया गया ना तब थोड़ा सा इनका परफॉर्मेंस डाउन गया, तो अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया है। आ, उसके बाद मुर्शिदा खातून उतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहेंगी। लता मंडल पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकती है और बीच में तो इन्होंने अच्छी रेगुलर बॉलिंग की हुई है, बस ओवर कम किए हुए हैं, ये चीज़ है। तो अगर आप ले रहे हो ना जिसमें तीन बैट्समैन लेना कंपलसरी है, तो मैं कहूँगा समरा विक्रमा और लता मंडल थोड़ी ज़्यादा अच्छी ऑप्शन रहेंगी। बाकी एक्सपीरियंस वाइज देखना चाहो तो फरगाना हक भी अच्छी ऑप्शन रहेंगी, ठीक है। और कोई उतनी अच्छी ऑप्शन है नहीं। हसीनी परेरा थोड़ा नीचे आ सकती है, राजा पक्ष टैलेंटेड तो है बट एक्सपीरियंस थोड़ा कम है, तो मिनी जीएल में इनको ट्राई कर लेना। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से अटापटू मस्ट have pick रहेंगी।
आ, इनकी टीम के लिए मेन ऑलराउंडर है, बॉलिंग भी अच्छी खासी कर सकते हैं, बैटिंग भी करेंगे। उसके बाद राणा सिंह विकेट निकाल के जा सकते हैं, कुछ हिट्स भी लगा सकते हैं। रितु मोनी डिसेंट ऑलराउंडर है, उतनी अच्छी नहीं तो उतनी खराब भी नहीं, बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकती है, इसलिए मैंने इनको ले लिया। दिलहारी ये एक अंडररेटेड ऑलराउंडर है श्रीलंका की, अच्छी बॉलिंग करती है, डिसेंट बल्लेबाज है, तो इनको आप ख़राब नहीं कह सकते हो, मैंने इनको लिया हुआ है और ये ट्रम्प पिक रहेंगी अपनी, ठीक है। उसके बाद एमा कंचना उतनी विकेट टेकिंग बॉलिंग नहीं है इनके पास, लेकिन थोड़ी बल्लेबाजी कर लेती हैं और ओवर भी अच्छी खासी करके जा सकती हैं, कभी कभी ओवर भी कर जाता है। मैंने रिस्क नहीं लिया है, बट आप लेना चाहो तो ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि बल्लेबाजी एक रिसेंटली इन्होंने एक मैच में फोर्टी सेवन का स्कोर किया था। नीचे सोनरा स्वर्णा अख्तर है, ये डोमेस्टिकली टैलेंटेड मानी जाती है, टी ट्वेंटीज़ में इन्होंने डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है। ओडीआई में पता नहीं बॉलिंग मिलेगी कि नहीं, लेग स्पिनर है, ये एक दिक्कत है, बट टी ट्वेंटी चार मुकाबले खेले, चारों मुकाबले में बॉलिंग मिली है, दो विकेट निकाला हुआ है, तो रिस्क टेकर इनके ऊपर रिस्क लेके जा सकते हो। बाकी नीचे ये काफ़ी लोग इनको लेंगे। ये सलमा खातून नहीं है, सुल्ताना खातून है, ऑफ स्पिन बॉलिंग डालती है, अभी एक इंटरनेशनल डेब्यू नहीं किया है, तो इनको आप लोग सुल्ताना अहमद सॉरी सलमा खातून मत समझना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ना जहानारा आलम को आप लेना चाहो तो ले सकते हो, ये इनकी टीम की मेन तेज गेंदबाज हुआ करती थी कभी, बट पता नहीं बीच में इन्होंने इनको मौका देना छोड़ दिया, बॉलिंग भी पूरे ओवर नहीं दिए जाते हैं और इनका परफॉर्मेंस उस तरीके से डाउन गया है। तो अभी के लिए तो मैंने इनको टीम में जगह नहीं दिया है, बट आप चाहें तो लेके जा सकते हो, क्योंकि इनके लिए पावर प्ले में गेंदबाजी कर सकती हैं और अगर स्विंग मूवमेंट रहा तो ये अच्छा खासा गेंदबाज परेशान भी कर सकती हैं, कभी कभी तो डेथ में भी आ सकती है अगर इनकी टीम का कप्तान अच्छा इनके बारे में सोच रहा हो तो, ठीक है। तो ये एक अच्छी ऑप्शन देखिए, बट अभी मेरी टीम में जगह नहीं बनी क्योंकि रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है और रिसेंटली इनकी टीम ने इनको उतने मौके भी नहीं दिए। आई राना वैरा मस्ट अप पिक रहेंगी, विकेट टेकिंग बॉलर है, गुच्छे में विकेट लेके जाती है। नाहिदा अख्तर बांग्लादेश की तरफ से मोस्ट विकेट टेकिंग स्पिनर है अभी के लिए, जिन्होंने अच्छे खासे विकेट लिए हुए और फॉर्म भी अच्छा खासा है। सुगंधिका कुमारी डिसेंट बॉलर है, ना विकेट टेकिंग ना उतनी ख़राब, लेकिन आ, मैंने थोड़ा सा ये सोचा, आ, मेरे को ऐसा लग रहा है कि श्रीलंका की जो टीम है वो थोड़ा डोमिनेट कर सकती है, क्योंकि बांग्लादेश के स्टार प्लेयर्स है नहीं, तो इसलिए मैंने सुगंधिका कुमारी को लिया है, क्योंकि ये ओवर्स पूरे करने के चांसेस रखती है। बट अगर आपको जाना है ना सेफ, तो देखो यहाँ पर ना एक ऑप्शन है एस मेघला बांग्लादेश की तरफ से, जो कि ठीक ठाक बॉलर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, और नाहिदा अख्तर के बाद यही सबसे अच्छा रिकॉर्ड होल्ड करती है। रिसेंटली इन्होंने अच्छे विकेट्स भी निकाले हुए हैं, तो इनको लेके जा सकते हो। बट वही थोड़ा टीम स्ट्रेंथ को देखते हुए मैंने सुगंधिका कुमारी के ऊपर रिस्क लिया, ठीक है। अब जो दो प्लेयर बच रहे हैं ना, जैसे आपको दो मान लो जिसमें तीन बैट्समैन लेने कंपलसरी है, वहाँ पे समरा विक्रमा और लता मंडल को ले लेना, या फिर आपको अगर रिस्क लेना है तो और यहाँ पर एस मेघला को ले लेना, ठीक है, ये चीज़ हो जाता है। बट अगर आप जहाँ पे जैसे मान लो कि आपको तीन बैट्समैन लेने कंपलसरी नहीं है, वहाँ पे आप इन दोनों को निकाल के लता मंडल और समरा विक्रमा को आप शमीमा सुल्तान को ले सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग बैकअप देंगी। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग हाँ यहाँ पे आप मेघना को लेके जा सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आप चेंजेस कर सकते हो। मैं दोनों टीम आपको दिखा देता हूँ। जो अभी के लिए टीम हो रही है ना वो कुछ इस प्रकार से, ये वो वाली टीम है जिसमें हम एक बैट्समैन के साथ भी जा सकते हैं। मैं वो वाली टीम भी दिखा दूंगा जिसमें हमें तीन बैट्समैन लेने कंपलसरी है। तो यहाँ पे मैंने किसको लिया हुआ है देखो आप देख सकते हो टीम आपके सामने। कैप्टन मैंने अटापटू वाइस कैप्टन मैंने राणा सिंह को किया है। यहाँ पर ना आप राणा वीरा को भी वीसी कर सकते हो, मैंने सिर्फ बैटिंग बैकअप देखते हुए राणा सिंह को वीसी कर दिया क्योंकि लॉन्ग फॉर्मेट का गेम है, बैटिंग आ सकती है, ठीक है। तो ये तीन ना स्मॉल लीग के अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन है। ग्रैंड लीग में नीलाक्षी डिसिल्वा, के दिलारी, नाहिदा अख्तर, ये लोग को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। एंड ट्रम्प पिक के तौर पर मेघला, शमीमा सुल्तान, राजपक्षा, एमा कंचना, सोरना अख्तर, सबका मैंने आपको समझाया है कौन किस सिचुएशन में अच्छा पिक हो सकता है। तो उसके अकॉर्डिंग आप ट्रम्प पिक्स का यूज़ करते हुए, कैप्टन वाइस कैप्टन का यूज़ करते हुए ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस बना सकते हो। ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। अब इसमें किस तरीके से चेंजेस करना है वो मैंने आपको सब ऑलरेडी समझाया हुआ है। आप प्लेइंग इलेवन आने दो, थोड़ा सा कंडीशंस देखने दो, मैच का आफ्टर टॉस किस तरीके से होता है, तो उस तरीके से आप खुद भी चेंजेस कर सकते हैं जैसा मैंने आपको समझाया है। अब जो प्लेइंग इलेवन और मैच कंडीशंस आती है वो मैं आपको टेलीग्राम पे आफ्टर टॉस अपडेट कर देता हूं, तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ क्योंकि वहां पे अपडेट लेके ही तो आप टीम में चेंजेस कर पाओगे ना आफ्टर टॉस का। तो प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। अब ये वो वाली टीम है जिसमें हमने तीन बैट्समैन लिए। मैंने यहाँ पे शमीमा सुल्तान की जगह सीधे सीधे लता मंडल को ले लिया जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगी, और समरा विक्रमा को ले लिया यहाँ पे मैंने एक प्लेयर को मिस करके जो है एस मेघला को, ठीक है। बाकी ना, मैंने यहाँ पे सुगंधिका कुमारी को लिया, यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो, मेघला को ले सकते हो, थोड़ी इनकी टीम फेवर करेगी इसलिए इनको ले लिया, अदरवाइज इनका फॉर्म थोड़ा गड़बड़ था। बाकी कोई टीम कोई चेंज नहीं है, सब सेम है कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है। तो इस तरीके से आपको टीम्स बनानी है। बाकी आपको कुछ समझ में आया होगा, कुछ आपने सीखा होगा इस वीडियो को देख के, तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम से जुड़ जाना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।